नमस्कार, बहुत स्वागत आपका। देख रहे हैं Jyotish Zara Hat Ke, मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend सन्तोष सन्तोषी। और आज आपको हम जो जानकारी देने जा रहे हैं वो मंगल से संबंधित है। कुंडली में मंगल की स्थिति के साथ कैसे हमारा आपका जीवन चलता रहता है, बड़ी रोचक सी जानकारी हम बताएंगे। और साथ ही ये भी बताएंगे कि मंगल से बनने वाले एक बहु प्रचारित और बहु प्रचलित योग मांगलिक योग की कुछ और सच्चाइयों के बारे में। वैसे तो मांगलिक दोषों पर हमने कई व्याख्यान दिए हैं, कई वीडियोस हमारे पड़े हुए हैं, आप देख सकते हैं उनको, लेकिन उसका लिंक भी हम चलवा रहे हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक आपको मिल जाएगा, कमेंट में भी मैं डाल दूंगा, जो मंगल के बाकी के हमारे कार्यक्रम हैं। आज हम मंगल को शुभ करने के लिए ईंट का, जिसको इंग्लिश में ब्रिक कहते हैं, B R I C K, brick, ईंट का हम प्रयोग बताएंगे। इसमें कुछ कहने की आवश्यकता नहीं है कि मंगल का ईंट से संबंध किस प्रकार से बनता है। बता भी देता हूं अगर आपको नहीं जानकारी है। यहां तक तो आपको पता ही होगा कि मंगल भूमिपुत्र है। ज्योतिष में रुचि रखने वाले जानते हैं कि मंगल जमीन से जुड़ा हुआ है, पृथ्वी का कारक मंगल है। इसमें कई गूढ़ रहस्य भी हैं, देखिए मैं बताऊं आपको, लेकिन उस पर हम बाद में बात करेंगे कभी, आप सोच भी नहीं सकते जहां तक मैं बता दूंगा आपको। बस इतना कल्पना करिएगा कि मंगल अगर पृथ्वी से है तो मैं मिट्टी का ही प्रयोग क्यों नहीं बताया, ईंट क्यों लिया मैंने। अब यहां से आपके दिमाग को हम जरा सा हटाना चाहते हैं, मतलब हट कर कुछ बताना चाहते हैं। मंगल अग्नि का भी कारक है और मिट्टी अग्नि में तप कर ही ईंट बन जाती है, कठोर हो जाती है। तो मंगल को बल मिल गया, जैसे किसी महात्मा को कोई सिद्धि मिल जाए। उदाहरण के लिए, जैसे कोई महात्मा को कोई सिद्धि मिल जाए, मंगल को बल मिल गया। जैसे एक महिला को पति मिल जाए, बड़ा मजबूत महसूस करती है स्त्री अपने उनके साथ, है ना? यस। तो ऐसे ही जब मिट्टी ईंट बनी तो वो बलशाली हो गई। मंगल का प्रभाव उसके साथ कई गुना सकारात्मक वे में बढ़ गया। मंगल हो गया बम बम।
मंगल हो गया बम बम। मंगल आपके जन्मांक में, अब कुछ कुंडली से हम आ रहे हैं, क्योंकि ये कार्यक्रम ज्योतिषियों के लिए विशेष रूप से लाभदायक है, तो मंगल से जुड़े कुछ विशेष रोचक चीजें हम आपको बता देते हैं, जो कि आप अपने अनुभव में और ज्योतिष के अध्ययन में, जब आप अध्ययनशील रहेंगे, जब आपके सामने कुंडलियां आएंगी, तो अगर इन चीज़ों को आप लिख रहे होंगे तो आपको बड़ा आनंद आएगा जब आप उस पर अप्लाई करेंगे हमारे जो शोध हैं, जो योग हम बताते हैं। देखिए, कुंडली में मंगल केंद्र में कहीं पर भी अपने घर का होगा तो आपकी कुंडली पंच महापुरुष योगों में से एक योग रुचक से युक्त हो जाएगी। अब ये रुचक योग क्या है, इसके बारे में बहुत विस्तार ना देते हुए बस थोड़े में इतना जान लीजिए कि रुचक योग का मतलब आत्मविश्वास से परिपूर्ण और मेहनती व्यक्तित्व, बस इससे आगे मत बढ़िएगा। अब यह गुण अगर आप में आ जाएगा तो आप पृथ्वीवान जरूर होंगे। वीर भोग्या वसुंधरा, इस वसुधा को, इस पृथ्वी को वीर भोगता है। That means मंगल का मूल गुण पृथ्वी नहीं है, वीरता है, तेजस्विता है, स्ट्रांगनेस है। आइए हटकर जानकारी लीजिए। मंगल वीरता का कारक है और जो वीर होगा वो पृथ्वीवान होगा, इसलिए मंगल पृथ्वी का कारक प्रकारांतर से बना, मूल में वीरता है। आज जरूरत ज्योतिष के इस तथ्य को पकड़ने की है। मंगल धरती पुत्र है, मंगल धरती पुत्र है, मंगल धरती पुत्र है, कैसे कैसे? ऐसे जैसे अभी बताया मैंने। तो मंगल के इस तत्व को जो एक्सेप्ट किया है वो रुचक योग है। मित्रों, एक बात बता देता हूं, चंद्रमा से या महादशानाथ से या लग्न से कहीं से भी मंगल रुचक योग बनाता है तो उसका असर मिलता है। कब मिलता है? दशा, अंतरदशा और प्रत्यंतर दशा में, और लग्नेश से भी बनने वाले योग पे, लग्न से अगर हम जोड़ें तो उसके योग पर।
क्या है प्रयोग, अब हम उस तक पहुंचते हैं। मांगलिक के बारे में मैं आपको एक नई जानकारी देता हूं। मांगलिक को मांगलिक से विवाह नहीं करना चाहिए, नहीं तो दोष बढ़ जाता है। अब यहाँ मैं उल्टी गंगा कैसे बहा रहा हूँ उसका तर्क आपको हमारे एक खास वीडियो से मिल जाएगा। मांगलिक पर हमने बहुत स्पष्ट बहुत कुछ बोला हुआ है, आप कमेंट बॉक्स या डिस्क्रिप्शन बॉक्स से उस लिंक को ले सकते हैं और मांगलिक के बहुत बड़े भ्रम से बच सकते हैं। अब हम बताते हैं आपको उपाय। आप ईंट का एक छोटा सा टुकड़ा लीजिएगा और ईंट लेना है किसी मंदिर के पास से। हनुमान मंदिर के पास से ईंट ले लें तो सोने पे सुहागा है। यहाँ पर मंदिर से तात्पर्य उस मंदिर का है जहाँ पर हनुमान जी की प्राण प्रतिष्ठित प्रतिमा हो, ना कि वो पीपल के नीचे रखी मूर्ति वाले हनुमान जी, जहाँ पर हर दिन सुबह दोपहर शाम धूप दीप आग हवन जाप घंट घड़ियाल बजता हो। ऐसे मंदिर से एक छोटा सा ईंट का टुकड़ा लीजिए, ईंट टुकड़ा उसी मंदिर के आसपास से घर लाइए, गंगा जल से धुल लीजिए और एक पत्थर से घिस लीजिए। पत्थर पर ईंट हल्का सा पानी डाल के घिसिए, थोड़ा सा लिक्विड बनेगा, उसे कटोरी में रख लीजिए और उसी से एक दूसरे खरीदे हुए साबुत ईंट पर ओम हंग लिखिए। ओम हंग, हा के ऊपर बिंदी। एक तरफ ये लिख दीजिए जिधर कुछ प्रिंटेड होता है ईंट पर, और एक तरफ जिधर प्लेन है ओम अंग लिखिए, आ के ऊपर बिंदी, ओम अंग, एक तरफ ओम हंग, एक तरफ ओम अंग। इसके बाद इसे अपने सिरहाने रख के सो जाइए एक रात के लिए, कभी भी किसी भी दिन। मंगलवार का बंधन नहीं है, आज करिए, कल करिए, परसों करिए, जब मर्जी करिए, बारहों महीना करिए, लेकिन मंगलवार हो, अमावस्या हो, दिवाली हो, होली हो, तो सेम पर्व वाले दिन करें और साल में सैकड़ों बार करें, कोई इसका साइड इफेक्ट नहीं है। मंगल का एक सदप्रभाव आप पर पड़ना हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है, ये चैलेंज के साथ बोला जा सकता है। ये प्रयोग मेरे द्वारा कीलित है। इस प्रयोग को कोई नकल करके अगर चुराता है, तोड़ मरोड़ कर पेश करता है, तो बजरंग बली उसको पाप देंगे। <laughs> चलिए, आप लोग सुखी रहें, प्रसन्न रहें और इस वीडियो को होली के दिन जरूर आप शेयर करके उपाय कर लीजिएगा। दिवाली के दिन, माफ़ कीजिएगा, होली मुँह से निकल गया, वैसे होली में भी किया जाएगा, मैंने बताया ही आपको। विशेष पर्वों पर जरूर करें। तुलसी विवाह है, हंड्रेड परसेंट कर लीजिएगा। एकादशी आती है, देवउठनी एकादशी आती है, करवा चौथ के दिन पक्का कर लीजिएगा।
मतलब ये मल्टीपर्पज उपाय है। इसके थंबनेल पर मैं लिख दूंगा ये मल्टीपर्पज उपाय प्रयोग। चलिए, बहुत thank you, बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद। प्यार बनाए रखिएगा। ग़ाज़ियाबाद में मुलाकात कर सकते हैं और कलकत्ता का डेट फाइनल है। अंकुर जी क्या है तारीख कलकत्ता की? दिवाली के तुरंत बाद, नवंबर।
दस ग्यारह बारह।
अच्छा, नवंबर में ये ले जा रहे हैं। वैसे आपके सामने इसका डिटेल आ जाएगा, शायद आज के ही वीडियो में आप देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी पा सकते हैं। Thank you, नमस्कार, श्री राधे।